असलाम अलेकुम, वेलकम वेक टू मैं चैनल, आज हम शेयर करेंगे इस्टफ चाप विद ग्रेवी की रेसिपी, यह बहुत ही मज़े की बनते हैं, बहुत जबरदस्त बनते हैं, तो आप लोग उसे ज़रू ट्राइ कीजिएगा, आप इसे अंगारे पर भी बना सकते हैं, औ आप उसे बनाना शुरू करते हैं, उसे पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, उसके बाद बैल आइकन की बटन को भी प्रेस कर दीजिए, इसके लिए हमें चाहिए होगा सोयचाप और इस्टफ करने के लिए पनीर, तो म अब मैं इसको इस्टफ करने के लिए ये पनीर लोगी, पनीर को मैस कर लेंगे, पनीर को ज्यादा मैस नहीं करेंगे, क्योंकि जो हम इसके इंदर इस्टफ करेंगे, तो अल्रेड़ी ये बहुत अच्छे से, मतलब एक दूसरे मिक्स हो जाएगा, सारा भूरता हो जाएग अच्छे से, तो इस पनीर को मैस कर लिए अब मैस में डालोगी वन टीस्पून हरी मिर्च, अद्रक बारीक कती हुई और वन टीए हो टू टीस्पून डालूँगी प्यास बारीक कती हुई, नमक डालेंगे अपने टेस्ट के अकोरडिंग, मैंने आप एक काला नमक यूज चाट मसाला डालते हुए करीब क्वाटर टीस्पून तो इस सब चीजों को मिक्स कर देंगे यह मैंने मिक्स कर लिया है अब चलिए सोय चाप लेते हैं और उसको अम स्टप करते हैं अब मैं आपको फिल करके दिखाते हूं फिलिंग करने में थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है लेकिन डिस्ट जबरदस्त बनकर तयार होती है जो भी खाएगा न इसको आप जिसके लिए भी बनाएंगे जो भी खाएगा वो आपको बहुत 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 ज़ादा आपकी तारीफ करेगा बहुत मज़ेगी बन जाते है मुझे भी बहुत अच्छी लगती है यह डिस्ट तो मैं जबनी तब इसको बनाती रहती हूँ तो आप देखेंगे जब आप इसको फिल कर रहे उगे तो आप इसे उंगली से दिख रहे हैं, आप उंगली से कर रह रहे हूँ, कभी अगणटे से कर देते हैं और आप देखेंगे नीचे से दबाएंगे पूरा टाइट हो जाता है जब फिल हो जाता है पूरा तो टाइट हो जाता है तो अब मैंने इसको फिल कर दिया है इसको मैं बंद करने के लिए तूद्पिक लोगे तूद्पिक से अच्छी तरह से बंद हो जाता है जब हम इसे म अगोठे की मदद से देखें कितने आराम से खुल रही है यह पर्त वाई पर्त यूँ खुलते चली जाएगी अगर फ्रेश लेंगे तो ही खुलेगी अगर आपको फ्रोजन है तो यह इस तरह से नहीं खुलते है अगर आपको यह तरीका आसान लगता है तो आप इस तरह से आपको अगर पसंद है आप इस तरह से बना सकते हैं आपको अच्छा लगता है तो आप इस तरह से भी बना लीजिएगा तो देखिए मैंने इसको फिल कर दिया और इसको भी हम तूद्पिक से बंद करेंगे ताकि यह भी खुले नहीं इसी तरह से मैं सारी फिल कर लोगी फिर मैं आपको दिखाती हूँ यह मैंने सारी तयार कर ली है तो अब देखिएंगे थोड़ी सी स्टाफिंग बज़े गई है इसे हम ग्रेवी बनाने में यूज़ कर लेंगे यह देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूँ अब इसको साइड रग देंगे और इसका मेर कर सकते हैं तो यह मैंने क्रीम ले लिए और अब मैंने इसमें डाला है हाफ टी स्पून काली मिर्ज का पाउडर हाफ टी स्पून रोश्टेट जीरा पाउडर और हाफ टी स्पून डालूंगी में इसमें गरम मसाला और नमका अपने टेस्ट के कोर्डिंग डाल सकते हैं औ यह अपिर आप इसके भी कर सकते हैं चाट मसाले को तू टी स्पून डालूंगी ओयल बन टी स्पून डाल दूंगी में लेमन जूस और बन टी स्पून डाल दूंगी कसूरी में थे अब इन सभी चीजों को मिक्स कर लेंगे यह मैंने मिक्स कर लिया है और आप देखें कितने अची तरह है । हम स्वया चाप को मैनेट करेंगे जिस सॉया चाप को अधृ करेंगे क्या एक साथ ड डाली चाistor पिम प्रबाइएम कोट करेंगे और प्लेट में निकलते जाएंगे वापस से देखी कितने अच्छी तरीके से कोट हो गया और इस तरह से मुझे लगता है जादा अच्छी तरह से कोट हो गया अगर हम सारे एक साथ डाल देते तो अच्छी से कोट नहीं होता है खुल भी सकते दे तो मैंने यहां पर एक पैन लिया है उस पैन में बटर डाल दिया था गरम हो गया है अभी सारे पीसे में एक एक करके इसमें लगा दूगी अगर आपके पास अंगारे हैं आप अंगीठी भी बनाना चाते हैं तो आप उस पर बना लिजिए उस पर तो और भी अच्छा जबरदस टेश्ट आता है अंगारे पर बनाने का अगर आप पैन में ही बना रहे हैं और आप इसमें भी अंगारे का फ्लेवर देनाचाते हैं तो यह जलने लग जाते हैं और मुझे इसे जलाना नहीं है हर तरफ से मुझे अच्छे से इसको गोल्डन कर आने तक सेखना है आप देखेंगे जब आप इसे फुर्स्ट टाइम जब फिलिप करेंगे तो आप देखेंगे कि इतना सॉफ्ट हो रहा पकड़ने से लग रहा है कि यह कहीं से तूट न जाए तो देखें मैंने हर तरफ से पलट पलट कर इसको सीख लिया था यह गोल्डन हो गया है अब मैं इसे निकाल दूँगी आप चाहें तो इसे स्टेज पर इसमें अंगारे का फ्लेवर दे सकते हैं तो मैंने सेम पेन में दुबारा से बटर डाल दिया है बटर को गर्म कर लि अब इसको मिक्स कर दूँगी करीब हलका साथ 2 सेकंड के लिए मैं इसको भून लोंगी अब मैंने यह वन फोर्थ कफ रेश क्रीम डाली है अगर आप ग्रेवी बढ़ाना चाहते हैं ज्यादा चाहते हैं तो आप इनकी क्रीम की दही की कॉंटिटी बढ़ा सकते हैं अब मै अब मैंने इसको हलका साथ 2 सगरं के लिए और इसको मिक्स करूंगी उसके बाद हम इसमें मासालेघनेए पहले तो देखिए मैंने यह पनीर जो पुर्ष किया था उसमें फिलिंग के लिए वह बचिया था तो मैंने वह वह भी डाल दिया अब इसमें अप देख़िए आप आप देखेंगे ग्रेवी अल्मोस्ट डन हो गई है इसमें मैंने वन टीस्पून डाल दिया लेमन जूस इसको मिक्स कर देंगे और अब बस हलका सा इसमें पांच मिनट में बस अबाल लगाना है अच्छा से अबाल आ जाए पांच मिनट भी नहीं लगेंगे अच्छा से में उते क्लिश अंदर फिज्ट लगासे अमट पीस कर में शर्प करेंगे उस के अब इसमें कमार्णा ऐसको आने कुए में लाइक करना मद बूलिएगा तो फिर मिलेंगे अ鬼 ने qay Babe treatment झाल झाल झाल